तो दोस्तों हर कोई अपने पैसे को बढ़ाना चाहता है, यानी मनी को ग्रो करना चाहता है, और मनी ग्रोथ के लिए एक ही काम करना होता है कि मनी को आज इन्वेस्ट करना पड़ता है ताकि फ्यूचर में वो आपके लिए ग्रो हो सके। अब इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड जितनी भी नई अपडेट्स होती है, नई जानकारी होती है, नई इंफॉर्मेशन होती है, जो भी नए फंड होते हैं उनके बारे में समय समय पर मैं आपको जानकारी देता रहता हूं ऐसी ही फाइनेंशियल रिलेटेड वीडियोस बना के। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ कमाल की जानकारी देने वाला हूं, एक नए फंड के बारे में बताने वाला हूं जिसमें आप, अगर आपका मन है तो आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो अगर आप एक इन्वेस्टर हैं तो आपको एक नए फंड के बारे में जानकारी मिलेगी आज की इस वीडियो में। वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे भी क्लिक कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे हेल्पफुल कंटेंट आपको यहाँ पे मिलते रहते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त योगी योगेंद्र। तो दोस्तों एज ए इन्वेस्टर हम अपना पैसा अलग अलग फंड में समय समय पर निवेश करते हैं ताकि जो फंड है उसकी ग्रोथ हो तो हमारी मनी भी ग्रो हो सके। लेकिन कैसा हो कि यार हम एक फंड को जब चुने तो हम देखें कि भाई फंड जो है वो कितना अच्छा ग्रो करेगा, इसका पास्ट कैसा रहा है और ये फंड का जो स्ट्रेटेजी है वो कैसे है। अगर मैं आपको एक सिंपल भाषा में समझाऊं, मान लीजिए हम देखें कि यार एक क्रिकेट की टीम है और इस टीम के अंदर हम बढ़िया बढ़िया प्लेयर रख देते हैं। मान लीजिए जो बढ़िया बढ़िया बैट्समैन है, जो ग्यारह हमारे जो खिलाड़ी होते हैं उनमें बढ़िया बढ़िया बैट्समैन ही रख देते हैं क्योंकि सभी रन बनाएंगे। लेकिन क्या इससे टीम मजबूत हो जाएगी? नहीं। आपको क्या करना पड़ेगा, टीम के अंदर कुछ अच्छे बैट्समैन डालने पड़ेंगे, अच्छे बॉलर डालने पड़ेंगे, विकेट कीपर्स डालने पड़ेंगे, अच्छे फील्डर्स डालने पड़ेंगे। यानी जब सभी का सम्मिश्रण होगा तभी वो क्रिकेट टीम जीत के आएगी। तो ऐसा ही एक फंड है जिसके बारे में आज मैं बताने वाला हूं और इस फंड का नाम है D S P Nifty fifty equal fund. अब इसके बारे में बात क्यों कर रहा हूं, तो देखिए मैं आपको बता दूं कि इन्वेस्टमेंट में एक शब्द होता है पोर्टफोलियो। अब अच्छा पोर्टफोलियो कौन सा होता है, जिसके अंदर अच्छी कंपनीज हो और उनका जो बैलेंस है वो भी काफी सही हो। अब अगर निफ्टी फिफ्टी की बात करें तो भाई इससे अच्छी कंपनी तो आपको कहां मिलेगी। अब अगर आपको निफ्टी फिफ्टी के अंदर ही इन्वेस्ट करना है तो आपके लिए फंड काफी कमाल का है और ये इंडिया का फर्स्ट एवर इक्वल फंड है, यानी यहाँ पे जो कंपनीज है उनको इक्वल वेटेज मिलने वाला है, वो भी टू परसेंट का। चलिए थोड़ा एग्जांपल से मैं आपको समझा देता हूं। तो दोस्तों इस फंड का नाम है D S P equal Nifty fifty fund और ये एक इक्वल फंड है और ये ओपन एंडेड स्कीम है। अब इसकी कुछ खासियत के बारे में बात करें तो आप यहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं इंडिया की टॉप फिफ्टी कंपनीज के अंदर और यहाँ पे जितनी भी कंपनीज है उनको इक्वल वेटेज मिलता है, जिसके बारे में भी मैं आपको आगे समझाऊंगा। और जो आपका पोर्टफोलियो है वो आप लो कॉस्ट पर भी डाइवर्सिफाई कर लेते हैं। तो दोस्तों समझने के लिए देखिए, अगर निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स की बात करें तो जो यहाँ पे टॉप टेन स्टॉक्स है, जैसे रिलायंस इंडस्ट्रीज हो गया, H D F C bank हो गया, इन्फोसिस हो गया, और वैसे भी हमारी नज़र ऐसे ही स्टॉक्स पे रहती है, ऐसे ही कंपनीज पे इसलिए रहती है क्योंकि उनकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी कुछ ऐसी होती है। तो वहां पे निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स की जहां तक बात है तो रिलायंस इंडस्ट्रीज की ten point four percent allocation होती है। वहीं अगर वेटेज की बात करें निफ्टी फिफ्टी इक्वल वेटेज इंडेक्स के अंदर तो यहाँ पे वन पॉइंट नाइन परसेंट है और बाकी जो भी टॉप टेन स्टॉक्स है उन सभी की लगभग दो परसेंट के आसपास ही यहाँ पे वेटेज है, यानी सभी की आपको इक्वल वेटेज यहाँ पे मिल जाती है। इसके अलावा जो बॉटम टेन कंपनीज है, जैसे कि मान लो भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन है, उसकी अगर निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स की बात करें तो यहाँ पे वेटेज है जीरो पॉइंट सेवन परसेंट, लेकिन यहाँ पे Nifty fifty equal weightage index की बात करें तो यहाँ पे वो भी टू परसेंट है। यानी कि टॉप टेन स्टॉक्स की बात करें या बॉटम टेन की बात करें, सभी का टू परसेंट वेटेज है, सभी का इक्वल है, यानी यहाँ सभी प्लेयर्स को परफॉर्मेंस दिखाने का मौका मिलता है। और इसी के लिए इस फंड का नाम है D S P Nifty fifty equal fund. और अगर हम बात करें सेक्टर वाइज की तो यहाँ पे सेक्टर वाइज अगर हम देखें तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं निफ्टी फिफ्टी की, तो यहाँ पे फाइनेंशियल सर्विस की बात कर लेते हैं, यहाँ पे अड़तीस पॉइंट वन परसेंट का वेटेज है। और वहीं पर अगर हम बात करें निफ्टी फिफ्टी इक्वल फंड की तो यहाँ पे वेटेज आता है इक्कीस पॉइंट पाँच परसेंट, यानी अस्सी परसेंट के आसपास बाकी सारी कंपनीज को मिल रहा है, यानी बाकी प्लेयर्स को मौका मिल रहा है परफॉर्म करने का। थोड़ी पास्ट परफॉर्मेंस की बात कर लेते हैं तो हम वैल्यू लगाते हैं एक लाख रुपए की, वो भी नाइनटी नाइन से टू थाउजेंड ट्वेंटी वन के हिसाब से। तो मैं आपको बता दूं कि यहां पे जो निफ्टी फिफ्टी टी आर आई है वो एक लाख रुपए की वैल्यू बनती है लगभग सत्रह लाख सड़सठ हजार रुपए। और वहीं निफ्टी फिफ्टी इक्वल वेट की बात करें तो यहां पे बन जाती है करीब छब्बीस लाख रुपए। यानी कुल मिला के जो डीएसपी का निफ्टी फिफ्टी इक्वल फंड है वहां पे सभी प्लेयर्स को परफॉर्म बराबर करने का मौका मिलता है और सभी को टू टू परसेंट का वेटेज मिलता है। और वहीं निफ्टी फिफ्टी की बात करें तो वहां पे कुछ टॉप कंपनीज है जिनको ज्यादा वेटेज मिलता है और बाकी प्लेयर्स को वेटेज उनके जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है उसके हिसाब से मिलता है। तो कुल मिला के जो डीएसपी का निफ्टी फिफ्टी इक्वल फंड है इसके अंदर क्या है, एक तरीके से जैसे मैंने आपको क्रिकेट वाली एग्जांपल दिया था, जैसे क्रिकेट की टीम तैयार होती है इसमें अच्छे प्लेयर्स भी है, अच्छे बैट्समैन भी है, अच्छे बॉलर्स भी है, अच्छे विकेट कीपर्स भी है। वैसे ये जो इंडेक्स फंड है, पहली बात तो मैं आपको बता दूं कि इस तरह का जो इक्वल फंड है वो इंडिया का फर्स्ट एवर इक्वल फंड है, D S P Nifty fifty equal fund. और इसमें सभी तरह के जो फंड है उनको बराबर वेटेज मिल रहा है। तो यहाँ पे क्या है कि आपका जो पोर्टफोलियो काफी डाइवर्सिफाई होता है लो कॉस्ट पर, तो आप इसके अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं। और वैसे भी ये ईटीएफ है तो ईटीएफ के बारे में तो आप जानते हैं कि भाई ईटीएफ काफी अच्छे होते हैं, इनको आप कभी भी खरीद सकते हैं, कभी भी बेच सकते हैं। और ये सारे जो भी एक्सचेंजेस होते हैं सभी पे लिस्ट होते हैं, इवन एनएसई बीएसई पे भी लिस्ट होते हैं। इवन मार्केट आवर्स के अंदर आप कभी भी बाइंग सेलिंग कर सकते हैं, लिमिट ऑर्डर का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है और आप मोबाइल के थ्रू इजीली बाइंग सेलिंग यहाँ पे कर सकते हैं। अगर बात करें एग्जाम्पल की कि मोबाइल के थ्रू आप कैसे कर सकते हैं, तो वैसे तो बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन paytm money app को मैं ज्यादा अच्छा समझता हूं। अगर आपको ईटीएफ के अंदर यानी इस फंड के अंदर इन्वेस्ट करना है तो करना कुछ नहीं है, paytm money app का जो डाउनलोड लिंक है वो आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, जाके पहले paytm money app को डाउनलोड कर ले, क्योंकि ये एक काफी अच्छी ऐप है paytm money. मतलब paytm money app के बारे में अगर एक वर्ड में बोलूँ तो ये all in one investment app है, जहां पे आप डायरेक्ट म्यूचुअल फंड है, गोल्ड है, ईटीएफ है, वेल्थ बास्केट है, सभी के अंदर आप इजीली इन्वेस्ट कर सकते हैं, जिसका यूजर इंटरफेस काफी सिंपल है। तो अगर डेमो की बात करें तो आप साइड में देख सकते हैं, जैसे कि मैंने Paytm money app open किया, paytm money app के अंदर आपको लॉगिन करना है। डाउनलोड करने के बाद उसके बाद आपको यहाँ पे D S P Nifty fifty equal fund का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे आप इन्वेस्ट के बटन पे क्लिक करें, अपना अमाउंट चुने, जैसे पांच हजार, पंद्रह हजार, बीस हजार जो भी, और इन्वेस्ट कर दे, आपका पैसा इन्वेस्ट हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे इस फंड के बारे में एक बार बता दूं कि भाई इक्कीस अक्टूबर से लेकर ये आप उनतीस अक्टूबर तक इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि जो एन एफ ओ है उसकी डेट लास्ट उनतीस अक्टूबर है। और एक चीज मैं और क्लियर कर दूं कि आप मेरे कहने से इन्वेस्ट ना करें, मैंने जस्ट आपके साथ एक इंफॉर्मेशन शेयर की है, क्योंकि मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूं, बस जस्ट अपनी ओपिनियन और इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर की है नए फंड के बारे में। आप अपना एनालिसिस पूरा चेक करें और अच्छे से एनालिसिस करने के बाद ही आप इन्वेस्ट करें, क्योंकि आपको पता है यार जो स्टॉक्स मार्केट है इसमें पैसा लगाना रिस्की भी होता है, क्योंकि ये जो स्टॉक मार्केट है ये आपको सबको पता है कि stock market are subject to risk. बाकी ये वीडियो कैसी लगी, इंफॉर्मेशन कैसी लगी, अगर आपको पसंद आई वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। चैनल पे पहली बार तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक करें। इसी तरह का कंटेंट मैं आपके लिए बनाता रहता हूं। चले मिलता है अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।